नमस्कार। आज न्यूज़ क्लिक का स्टूडियो में मैं परंजॉय गुहा ठाकुरता हूँ और मेरा साथ प्रबीर पुरकायस्थ है, न्यूज़ क्लिक का संपादक। और आज हमारा चर्चा का विषय है भारत सरकार किस तरह से एक महारत्ना कंपनी, एक सरकारी कंपनी भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड यानी कि BPCL, इसका विनिवेश कर रहे हैं। प्रबीर, आज जिस तरह से भारत सरकार हड़बड़ी में आगे बढ़ रहे हैं, उनका पैसा का तो बहुत ही जरूरत है। इस बजट में कह रहे हैं कि हम एक लाख करोड़ से भी ज्यादा ये विनिवेश से, डिसइन्वेस्टमेंट से करेंगे, तो क्यों आज भारत सरकार का ये नजर है कि भारत सरकार का जो तिरपन फीसदी से भी ज्यादा जो इनका शेयर है इस कंपनी में, ये कोई निजी कंपनी या बहुराष्ट्रीय कंपनी को बेचने जा रहे हैं?
देखिए, एक तरफ अगर आप देखें तो इस कंपनी की जो नेट वर्थ होनी चाहिए तो ये तो एक लाख एक लाख करोड़ से कई गुना ज़्यादा है। तो तिरपन परसेंट शेयर अगर इस कंपनी को बेचेंगे तो ये बात जाहिर है कि उसका डाइवेस्टमेंट टारगेट जो है पूरा हो जाएगा, उससे ज़्यादा ही हो जाएगा।
मगर air india भी नहीं बेचने से अगर BPCL बेच सकते हैं, आप कह रहे हैं टारगेट के आसपास पहुंच सकते हैं,
हाँ, air india तो देखिए लॉस में बेचेंगे लगता है, क्योंकि उसको मालूम है उसका एसेट वैल्यू इस वक्त बुक वैल्यू उसका ज़ीरो के बराबर है, तो उसको कुछ और कुछ नहीं उसमें काम करेंगे तो डेफिसिट जो है उससे पूरा होने की जगह बढ़ जाएगा।
ठीक है। इसके मतलब भारत पेट्रोलियम बहुत ही महत्वपूर्ण है। सरकार जिस तरह से अभी राजस्व, हाँ,
उसके डेफिसिट पूरा डेफिसिट पूरा करने के लिए BPCL का ये कहते हैं विनिवेश जो आप कह रहे हैं, डाइवेस्टमेंट जो आप कह रहे हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण है।
विनिवेश, बहुत ही महत्वपूर्ण है।
और ये इसीलिए है कि BPCL एक बहुत उम्दा और बहुत मुनाफा कमाने वाली कंपनी है। पब्लिक सेक्टर के रूप में लोग हम जानते हैं, तस्वीर हमारे लोगों के सामने ही पेश किया जाता है प्रेस द्वारा, सरकार द्वारा, कि ये पूरा लॉस ही करता है, कोई फ़ायदा इसका है नहीं, सिर्फ जो है लोगों की इन्वेस्टमेंट जमा जो पूंजी है उसको वो वेस्ट करता है। BPCL, ऑयल इंडिया जैसे कंपनियां हैं, ये कितना मुनाफा करती है इसके बारे में लोगों का अंदाज़ा नहीं है। और अगर BPCL का मुनाफा देखें तो उनका नब उन्नीस रुपए के शेयर में उन्होंने 190% उन्होंने प्रॉफिट पिछले साल दिया है।
एक सौ नब्बे प्रतिशत
पिछले साल उसका करीब दुगुना, उसका बुक वैल्यू का दुगुना उन्होंने डिविडेंड डिक्लेयर किया था। इसका मतलब पूरा उसका जो एसेट वैल्यू है उससे दुगुना प्रॉफिट उन्होंने एक साल में डिविडेंड के रूप में घोषणा किया था। ये इन, इस कंपनी की हालत है। मतलब ये सिर्फ प्रॉफिटेबल नहीं है और बहुत ही प्रॉफिटेबल कंपनी है। सात हजार करोड़ की इसकी डिविडेंड पिछले साल इसकी थी।
इसका नेट प्रॉफिट इतना था, इसका जो कारोबार है तीन दशमलव चार लाख करोड़ का है पिछले साल, पिछ, पिछले वित्त साल।
टोटल इनकम जो है तीन लाख।
जी हाँ। तो, तो प्रवीण, इस विषय के ऊपर चर्चा आगे बढ़ाने के पहले थोड़ा पीछे हट के थोड़ा इतिहास के पन्ने देख देते हैं।
देखिए
ये कंपनी भारत पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड, इसका कंपनी का पहले नाम था बर्मा शेल। बर्मा शेल का स्थापन हुई थी 20 का दशक में, जिस समय ब्रिटिश चल रहे थे, और उस समय इनका मालिक थे Royal Dutch Shell, Burmah Oil, Asiatic Petroleum. ये बहुराष्ट्रीय संस्था कहीं यूनाइटेड किंगडम में, कहीं नेदरलैंड्स में इसका, इसके मालिकाना थे। और फिर इसका राष्ट्रीयकरण हुई थी उन्नीस सौ, जिस समय indira gandhi भारतवर्ष का प्रधानमंत्री थे, छिहत्तर साल में, 1976। आपको याद होगा कि 2002 में जब atal bihari vaajpeyi का सरकार इसको विनिवेश करने की कोशिश किया था, उस समय वो कर नहीं पाया क्योंकि उस समय का जो कानून था वो पार्लियामेंट में बदलाव नहीं आया। मगर ये सरकार तो 2016 में ये जो पुराना कानून था ये इनको खारिज कर दिया, रिपील कर दिया। तो थोड़ा इतिहास के पन्ने जरा अगर पीछे करके आप देखिए, इसका महत्व क्या है, हाउ कि क्यों ये आ, आ, भारत पेट्रोलियम इतना महत्वपूर्ण कंपनी है?
तो ये है कि हमारे इस वक्त जो आर्थिक दौर से और राजनीतिक दौर से हम गुजर रहे हैं, तो एक चैप्टर ख़त्म करके अब दूसरा चैप्टर भी ख़त्म करने जा रहे हैं कि जो हमने उस वक्त शुरू किया था, पब्लिक सेक्टर बैंक, बैंक्स बनाए थे, प्राइवेट बैंक्स को जो प्राइवेट नेशनलाइज करके, आपको याद होगा पब्लिक सेक्टर बैंक्स बनाए थे, बीमा कंपनी, लाइफ इंश्योरेंस तो खैर पहले ही हुई थी, कोयला खान, इस्पात, बहुत सारे ऐसे जो नेशनलाइजेशन हुए थे।
बीमा कंपनी, बैंको, कोयला खनन, इस्पात,
दिस गोज बियॉन्ड जो पहले हमारी थी कि पब्लिक सेक्टर को रचना करने के बाद की पहलू है। हम नेशनलाइज किए थे ऐसे कंपनियों की जो कि उस वक्त हमारे हिसाब से देश का शोषण कर रहा था। ये तो टेक्नोलॉजी ला नहीं रहा था, पर यहाँ से शोषण पैसा बाहर भेज रहा था। <clears throat> उस पर रॉयल शेल की आप बात कर रहे थे, उस वक्त याद आपको याद होगा कैलटेक्स भी था, अमेरिकन कंपनी थे, एसो स्टैंडर्ड ऑयल थे, ये सब जो सेवन सिस्टर्स कहते हैं कि रॉकफेलर की जो ऑयल एम्पायर की जो शिरकत करने वाली कंपनियां थी, तो उनके पास या तो एंग्लो डच शेल जो आप कह रहे हैं, जिस royal Dutch Shell जो कि आपका ईरान में मुसद्दिक नेशनलाइज किया था, जिनके खादान को, ऑयल ऑयल वेल्स को और रिफाइनरीज को, इसके वजह से उनको पद से निकाल दिया गया।
एसो थे, स्टैंडर्ड ऑयल, America company, Royal Dutch Shell, बिल्कुल, और इसके पीछे सीआईए का हाथ था और फिर शाह ऑफ ईरान आया उनका राष्ट्रीयकरण के बाद।
ईरान, ये सब जो किस्सा का सब जो किस्सा है ये इससे शुरू होती है। तो एक बहुत बड़ा कदम था हिंदुस्तान में ऑयल हम, क्योंकि एक बहुत प्रॉफिटेबल सेक्टर है जिस पे 10 डॉलर का आपका कॉस्ट होता है और 50-60 कभी-कभी 100 डॉलर भी बेची जाती है, तो इसको, इस रिसोर्स को देश के हित पे इस्तेमाल करने के लिए नेशनलाइज किया गया था। और उस वक्त आज के तारीख पे जब इसको हम डी नेशनलाइज कर रहे हैं और प्राइवेटाइज कर रहे हैं, तब हम एक दूसरा चरण शुरू करने वाले हैं और ये है सीधा साधा देश की एसेट्स की एक हिसाब से निजी लूट।
देखिए देखिए तेल का जो कारोबार है इसके साथ तो राजनीति बहुत घनिष्ठ तरह से जुड़ा हुआ है। अब ये भारत पेट्रोलियम का केस देखिए, पचासी साल में जब राजीव गांधी भारतवर्ष का प्रधानमंत्री थे, आसाम का जो समझौता हुआ थे, आसाम का जो नुमालीगढ़ जो रिफाइनरी है, भारत पेट्रोलियम उसका वो खरीद लिया था, इकसठ फीसदी ले लिया। आसाम सरकार का बारह बारह दशमलव पच्चीस फीसदी है। ऑयल इंडिया लिमिटेड OIL जो सरकारी कंपनी है उनका भी छब्बीस फीसदी है। तो ये सब काफी जटिल तरीका से ये कंपनी एक के साथ दूसरा, तो ये सब आ, क्या लग रहा है इस बार जब बेचने के पहले सरकार सब ये ठीक कर पाएगा?
देखिए, देखना पड़ेगा कि इसको कैसे हैंडल करते हैं, क्योंकि एक पॉलिटिकल इशू है ये कि नॉर्थ ईस्ट के लिए नुमालीगढ़ की एक अहमियत है और उसको कैसे वो हैंडल करेंगे, कैसे इस चीज़ को करेंगे, वो थोड़ा पेचीदा है। पर मैं मानता हूँ कि टोटल एसेट्स जो BPCL का है, नुमालीगढ़ उस पर एक छोटा सा हिस्सा है, तो इसको अलग से ट्रीट करना भी संभव है।
बिल्कुल ठीक, बिल्कुल आपने ठीक कहा। नुमालीगढ़ असम तो एक छोटा हिस्सा है, बीना मध्य प्रदेश में उनका रिफाइनरी है, मुंबई में है, केरला में कोची में है, सब मिल में अड़तीस मिलियन टन आप कच्चे तेल रिफाइन करते हैं।
रिफाइनिंग कैपेसिटी,
BPCL एकदम दो नंबर स्तर में indian oil के बाद BPCL आते हैं और इनके पंद्रह हजार से ज्यादा पेट्रोल पंप है, छह हजार से ज्यादा रसोई गैस एलपीजी का डीलरशिप है। तो जो भी खरीद लेंगे सिर्फ ये रिफाइनरीज नहीं, ये पेट्रोल पंप्स और, और, और देखिए अभी सरकारी जो तीन बड़े बड़े संस्थाएं, indian oil, bharat petroleum, Hindu hindustan petroleum, ये पचहत्तर फीसदी के आसपास सारे जो पेट्रोल पंप्स है, जो जो हम कहते हैं रिटेल डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क, जो वितरण करने का जो है, इन्हीं के पास है।
डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क को भी खरीद रहा है।
और भारत पेट्रोलियम का जब विनिवेश हो जाएगा तो ये लगभग आधा के आसपास गिर जाएगा।
देखिए, इस वक्त स्ट्रेटेजिक जो अहमियत है BPCL का ये रिफाइनिंग की वजह से सिर्फ नहीं है, जो आपने ठीक कहा कि ये जो डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क है इसका भी एक बहुत अहमियत है। क्यों है? क्योंकि दो निजी जो रिफाइनिंग कंपनी है, एक तो है रिलायंस, दूसरा है आपका एस्सार ऑयल। इन दोनों के पास इस किस्म का डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क नहीं है, बहुत कम है।
सिर्फ एक ही कंपनी के पास है ये, indian oil कॉर्पोरेशन
oil India को, indian oil कॉर्पोरेशन के पास है, और ये तो दूसरे पब्लिक सेक्टर्स के पास है, जिसमें BPCL एक बहुत इम्पोर्टेंट हिस्सा है, नंबर टू है।
नंबर टू है, सेकंड लार्जेस्ट।
तो इसीलिए इन दोनों का प्राइवेट जो रिफाइनिंग कैपेसिटी जिनके पास है, वो चाहते बहुत दिन से है कि एक डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी खरीदा जाए। रिफाइनिंग से उतना ही अहमियत इस डिस्ट्रीब्यूशन कैपेसिटी डिस्ट्रीब्यूशन कैपेसिटी इनके लिए है। तो इसका कीमत क्या होना चाहिए? तिरपन प्रतिशत शेयर से बेचने जा रहे हैं वो जो, क्योंकि और जो शेयर्स है ये तो दूसरी ऑयल कंपनी के पास है, ये तो आपके बैंक्स के पास है, ये तो आपके एलआईसी के पास है। तो तिरपन प्रतिशत मतलब पूरा ही इसका एसेट जो सरकार के पास है बेच रहा है, बेचना चाहिए।
पूरा जो सरकार के पास है ये बेचने चाह रहे हैं। और और 30 सितंबर को एक समिति है, केंद्रीय मंत्रालय का सचिव है, ग्रुप ऑफ सेक्रेटरीज, और आज वो मंत्रालय का जो हिस्सा है उसका नाम हो गया दीपम, नाम है department of investment and public asset management. इनका तो अनुमति मिल गया।
हाँ, पब्लिक एसेट मैनेजमेंट या पब्लिक एसेट मिसमैनेजमेंट उसको हम अलग रखते हैं, पर आप देखें इसका कीमत मार्केट में क्या होना चाहिए, इस बात का अगर जिक्र करें तो देखेंगे आपने कि जो पहले बेचा गया था एस्सार ऑयल को, एस्सार का जो मालिक थे इन्होंने बेच दिया था रोजनेफ्ट, रोजनेफ्ट के पास, और भी दो तीन कंपनियों मिला के ये इसका कंसोर्शियम था।
रूस का रोस रोजनेफ्ट को
करीब इनकी 20 मैट्रिक बिलियन टन की जो इनकी रिफाइनिंग कैपेसिटी है उसको करीब 12.9 बिलियन डॉलर्स में बेचा था। उस हिसाब से अगर देखें तो इसका कीमत आपका BPCL का करीब 25-30 बिलियन डॉलर हो जाता है। इसके साथ अगर उसकी डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क को जोड़े, जिसकी स्ट्रेटेजिक वैल्यू बहुत है इंडियन मार्केट में, तो इसका करीब डबल इसका मार्केट वैल्यू होता है।
जी, जैसे आपने अभी अभी कहा।
तो हाँ, तो तिरपन प्रतिशत अगर इसका शेयर्स बेचे, कम से कम 25 से 30 बिलियन डॉलर की हम बात कर रहे हैं।
और हम आपका बजट का जो लक्ष्य है एक लाख करोड़ के आसपास, जैसे हमने अभी अभी बात किया, आज भारत पेट्रोलियम में बारह हजार से ज़्यादा उनकी एम्प्लॉइज है।
नहीं, ए, एक मिनट, जो आप जो कह रहे हैं कि एक लाख करोड़ आपका डाइवेस्टमेंट का टारगेट है, तो सिर्फ इस डाइवेस्टमेंट से हमें तो लगता है दो से ढाई लाख करोड़ रुपया मिलने की संभावना है, अगर इसका मार्केट प्राइस जो हमने जिक्र किया वही निकलता है।
अच्छा, ना मिलने वो समय बताएंगे अब मिलेंगे कि नहीं। मगर ये जो बारह हजार जो कर्मचारी है भारत पेट्रोलियम, इन लोग तो विरोध करेंगे। क्या लग रहा है, क्या होने वाले हैं आने महीनों में?
देखिए, विरोध इस वक्त सरकार की राजनीतिक जो कार्यक्रम है, इसमें शायद बहुत बड़ा रुकावट आम जनता या एम्प्लॉयज़ की प्रोटेस्ट पे नहीं होगा, क्योंकि आपने देखा होगा मनमोहन सिंह ने आज जो कहा है हिंदू में, उससे ये निकल के आता है कि सौंप भारतवर्ष की बागडोर, आर्थिक बागडोर बड़े पूंजीपतियों के हाथ में सौंप देना चाहिए। और मनमोहन सिंह ये कोस रहे हैं कि मोदी जी इसमें बहुत पहलकदमी नहीं कर रहे हैं। तो मतलब सबसे बड़ा ऑपोजिशन पार्टी की इसमें लगता है कि सहमति होगी। आम जनता पे इस, इसका राय क्या होगा, उसके सामने पब्लिक सेक्टर की छवि बहुत खराब कर दी गई है। और ये बताना कि एक बहुत प्रॉफिटेबल सेक्टर थे, इसको बेचने का मतलब क्या है, ये आज के तारीख पे मीडिया कोई कहने वाला नहीं है। तो न्यूज़ क्लिक जैसे चैनल को छोड़ के ऐसी बातें बहुत आम जनता तक नहीं पहुंचेगी। तो सवाल सिर्फ इतना ही है, क्या जितने लीगल ऑब्स्टिकल्स हैं इसके और जो इस तरह के बड़े बिक्री होती है उसके लिए प्रिपरेशन चाहिए होता, वो प्रिपरेशन है क्या?
अब अभी अभी ये पता नहीं कितने जल्दी ये कर पाएगा कि नहीं, क्योंकि आने वाले 2020 साल में फरवरी में नया बजट आने वाले हैं, तब तक होगा कि नहीं। मगर मेरा आखिरी सवाल जो है आपसे, कौन खरीदने के लिए तैयार है? मैंने पांच नाम सुना और शायद ऐसा हो सकता है एक दो एक साथ भी आ सकते हैं नीलाम में। एक तो है भारतवर्ष के सबसे बड़ा निजी कंपनी जो भारतवर्ष के सबसे अमीर व्यक्ति का नेतृत्व में चल रहा है, रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड। उनके साथ दो कंपनी के साथ समझौता है अभी भी। एक तो है ब्रिटिश पेट्रोलियम BP United Kingdom की, एक और है सऊदी अरेबिया का अरामको, जिसके साथ शेल का भी एक समझौता है। और रिलायंस इंडस्ट्रीज के साथ भारत पेट्रोलियम का प्राकृतिक गैस में कृष्णा गोदावरी बेसिन में एक समझौता है। और सऊदी अरब अरामको ने कहा कि हम खरीदने वाले हैं शेयर, जो एक बहुत बड़ा एक आईपीओ अभी शुरू करने वाले हैं। और भी दो कंपनी का नाम हम सुन रहे हैं, ये मलेशिया का पेट्रोनेट पेट्रोनास और कुवैत का पेट्रोलियम, कुवैत पेट्रोलियम कंपनी। आपका क्या लग रहा है, क्या होने वाले हैं?
देखिए, दो रोजनेफ्ट का आपने नाम नहीं लिया, रोजनेफ्ट भी इसमें शिरकत कर सकता है, क्योंकि एसआर की रिफाइनिंग कैपेसिटी खरीदने के बाद ये तो विनियोग करना पड़ेगा, एक्सपोर्ट करना पड़ेगा, ये तो उनको आपको यहाँ इसका डिस्ट्रीब्यूशन चाहिए, तो उनके भी एक इंटरेस्ट हो सकता है डिस्ट्रीब्यूशन पार्ट को खरीदने के लिए।
शायद बिट कर, हाँ जी,
दूसरी बात है, रिलायंस का ऑब्वियस इंटरेस्ट है, उसी वजह से है, उनके पास रिफाइनिंग कैपेसिटी है पर देश में डिस्ट्रीब्यूशन कैपेसिटी नहीं है, तो बीपीसी हाँ BPCL उसका परिपूरक हो सकता है उनकी रिफाइनिंग कैपेसिटी का।
डिस्ट्रीब्यूशन कैपेसिटी बहुत ही कम है।
और अरामको, शेल आप जो नाम गिना रहे हैं, ये तो आसानी से रिलायंस का पार्ट हो सकते हैं। इसीलिए मुझे लगता है कि ये रिलायंस की ओर देखते हुए ही ये विनियोग हो रहा है, ये डाइवेस्टमेंट हो रहा है। इसीलिए मुझे लगता है कि एक हिसाब से ऑयल में ऑलरेडी रिलायंस सबसे बड़ा है रिफाइनिंग में, अब डिस्ट्रीब्यूशन में भी सबसे बड़ा होने का संभावना है, और टेलीकॉम में तो खैर एक और एकदम सेंट्रल मोनोपोली, अनडिवाइडेड मोनोपोली बनने का स्तर पे है। तो ये सब देखते हुए सिर्फ मनमोहन सिंह जी ने जो कहा कि मोदी जी पूंजीपतियों पे भरोसा नहीं कर रहे हैं, उनको कहना चाहिए था, इतना कम से कम कहना चाहिए
सारे पूंजीपति के लिए, कुछ पूंजीपति
तो वो सिर्फ एक पूंजीपति के साथ क्यों है, सब पूंजीपतियों के साथ क्यों नहीं है, ये शायद कहते तो ज़्यादा माफिक होता। नहीं तो इस वक्त जो दिख रहा है कि अंबानी ही इसमें लगता है सबसे बड़ा फेवरेट प्लेयर निकलने का संभावना है। क्या नेक्स्ट चार महीने में हो पाएगा, तीन महीने हो पाएगा, ये ज़रूर सवाल है।
धन्यवाद प्रवीण, आपने सरल भाषा में समझाया कौन आने वाले महीनों में ये बहुत ही बड़ा एक संस्था है, एक सरकारी संस्था है, एक मुनाफा बनाना संस्था है, कौन खरीदने वाले हैं ये बड़ा एक महारत्न। धन्यवाद, धन्यवाद। देखते रहिए न्यूज़ क्लिक।